नमस्का दोस्तों, एस्टो वास्तु टीप्स में आज मैं बताऊंगा जो नेम का स्पेलिंग होता है और उसका कारेक्शन के बारे में जैसे हम लोग का नाम होता है कुछ लेटर से बनते हम लोग का नाम ठीक है उससे पहले मैं बोलता हूँ, जैसे यह numerology का एक पार्ट है, तो numerology में जैसे हर एक letter होता है, जैसे A, B, C, D होता है, जैसे एक letter होता है, इस letter का सब एक digit value, जब एक number, इस letter का हर एक letter का एक एक करके number दिया हो है, एक numeric value है सब का, नीचे इस में, चार्ट में आपका यह नीचे म का number है, 1, B का number है, 2, C का number है, 3, D का 4, ऐसे करके, X का 6, Y का 7, Z का 8, ऐसा सब का एक numeric value है, और एक number है, ठीक है, तो अब देखिए, हम लोग का जो number है, तो, सरी हम लोग का जो नाम है, उस नाम को हम लोग कैसे calculate करते, और कैसे good luck और bad luck लाते, वो मैं बाता हूँँगा, उससे पहले और एक चीज़ देखिए, यह जह category up numbers, दो category का number होता है, एक होता है, 1, 2, 3, 5, 9, यह category 1 में आता है, और यह category 2, जिसमें होता है, 4, 6, 7, 8, यह 4 आता है category 2 में, तो यह दो category का number आता है, ठीक है, अब देखिए, मैं कुछ example के तौर पर आपको बताना चाता हूँग, जैस जैसे कोई example मैं बोल रहा हूँ, जैसे Mr. Amitroy, तो Amitroy, तो इनका जो नाम है, तो इनका जो नाम है, इनका नाम का जितना letter है, जैसे A, M, I, T, R, O, Y, सबको add करके मैं देखता हूँ कितना number आता है, ठीक है, तो A का देखिए value क्या है, A का यह value दिया है, 1, ठीक है, M का value क्या ह आता है, 9 आता है, देखिए, 9 आता है, फिर T का value क्या आता है, T का आता है, 2, तो इनका जो नाम है, इन नाम का single digit में कितना आता है, 2 आता है, ठीक है, अब देखिए, यह जो आता है, इनका date of birth, for example, 25th December 1989, ठीक है, तो इनका जो date of birth है, तो date of birth का जीतना number है, इनको सबको भी add कर रहा हूं है, add करके कितना है, 2 plus 5 plus 1 plus 2 plus 1 plus 9 plus 8 plus 9, कितना है, 37 है, तो क्या है, 3 plus 7, 10 आ रहा है, 1 plus 0, 1 आ रहा है, मतलब single digit में लाना है, जो नाम है, उनका भी सब को add करके single digit में लाना है, जो data of birth है, उनका भी single digit में लाना है, तो ये देख हैं, नाम का कितना आ रहा है, अमीत रॉयका, Mr. Aumit Rhoi का कितना रहा है, two आ रहा है, ठीक है, और इनका data of birth का कितना आ रहा है, one आ रहा है, तो देखिए यह दुनों क्या same category में आ रहे है, two और one, देखिए यह category one में आ रहे है, two और one category में आ रहे है, one में आ रहे है, तो इसका मतलब जो इनका date of birth के हिसाब से, इनका जो यह नाम का spelling है, name का जो spelling है, यह correct है, यह name इनके लिए good luck लाएगा, ठीक है, मतलब मैं बोलना चा category two में हो, same category में आएगा, तो उनके लिए वो good luck लाएगा, अगर वो अलग category में आ रहे है, तो उनके लिए good luck नहीं लाएगा, वो bad luck लाएगा, ठीक है, और example लेता हूँ, ठीक है Mr. Sunju Kapoor, ठीक है Sunju Kapoor कर देखे, S, S for कितना रहे है, one, A for कितना रहे है, one, N for five आ रहे है, तो total add कर के कितना रहे है, यह 33, 3 plus 3, 6 आ रहे है, ठीक है, और यह Sunju Kapoor जो है, इनका date of birth, 18, 9, 1984, तो यह सब total add कर कर के कितना रहे है, 40, 4 plus 0, 4 आ रहे है, देखे, यह 6 और 4, देखना है, अब 6 और 4, same category में आ रहे है, यह अलग category में आ रहे है, तो देखे, 6, यह 6 जो आ रहे है, category 2 में आ रहे है, और यह 4 जो आ रहे है, category 2 में आ रहे है, तो 4 और 6, यह दोनों same category में आ रहे है, मतलब यह जो Sanju Kapoor का जो यह नाम है, इनका date of birth के हिसब से, यह नाम का spelling है, यह इनके लिए lucky number होता है, तो यह इनके लिए good luck ही लाएगा, मतलब same category के हो रहा है, तो यह good luck हूँ, देखिए, यह है Miss Reabos, तो Reabos का मैं calculate कर रहा हूँ, कितना आ रहा है, R का देख रहा है, 9 आ रहा है, I का रहा है, 9 आ रहा है, Y का रहा है, 7 आ रहा है यहां पे, और A का रहा है, 1 आ रहा है, तो Reabos है, ऐसे करके Reabos का total calculate कर रहा हूँ, कितना रहा है, 40 आ रहा है, तो यहां कितना हुआ टोटल एट करके ऊट करके 4 खें तो यह जो रियावोश है इनका डिट अब बैट कितना रहे है तो वो 4 आ रहा है, तो 4 कौन सा केटगरी, यह केटगरी 2 में आ रहा है, वागर इनका डिटब बार्थ का जो destiny number है, वो केटगरी 1 में आ रहा है, तो यह अलग केटगरी में आ रहा है, तो यह good luck इनके लिए नहीं लाएगा, यह इनके लिए bad luck लाएगा, यह जो रिया बुस का हिसाब से हम लोग को calculate कर लेना पड़ता है, ताकि वो नाम अगर सही हो, तो वो बहुत good luck लाता है हम लोग के लिए, हम लोग का जिन्दगी में, ठीक है, तो अब इसको correction कैसे करें, देखिए, अब देखिए, रिया बुस का total कितना आ रहा है, 4 आ रहा है, ठीक है, 4 category 2 में आ जाएगा, कैसे, देखिए, यह हमने लिखे, यहाँ लिखे, यहाँ बहुत, होता है 4 plus 7 11 11 मतलब 1 plus 1 2 तो यह भी देखें 2 20 यह category 1 में आ रहा है मतलब data part 5 आ रहा है यह category में और यह 2 जब होगा तो मतलब यह जो नाम होगा रिया पॉस यह 2 करके लिखे दिया हूं पास में यह भी category 1 में आ रहा है तो ऐसे करके हम लोग नाम को करेक्शन भी कर सकते हैं अगर हम लोग का नाम का जो spelling है वो अगर सही नहीं आ रहा है तो नाम का करेक्शन में हम लोग कर सकता हूं ठीक है तो सेब यह चीज़ देखना है जो नाम का spelling उनका जो single digit number और date of birth का single digit जो number है यह same category में लाना है same category में लाएगा तो good luck लाएगा अलग category में आएगा तो वो bad luck लाएगा ठीक है दोस्तों मैं समाझता हूं कि आप लोग समाझ गए होंगे हम लोग का name को कैसे correction करना है ठीक है आप लोग के जिन्दी में खुशी आते रहे good luck आते रहे thanks for watching the video